राधे राधे एवरीवन। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि makar Sankranti आने वाली है और हिंदू धर्म में makar Sankranti के पर्व का बहुत ज़्यादा महत्व है। makar Sankranti के दिन किए गए दान और स्नान का जो महत्व है वो अन्य दिनों की अपेक्षा अधिक होता है। तो संक्रांत वाले दिन दान तो आप करते ही हैं, लेकिन इसी दिन से कुछ विशेष नियम भी उठाए जाते हैं जो कि 365 दिन यानी पूरा एक साल तक हम करते हैं और सकरात से सकरात तक एक साल तक इस नियम को करने के बाद makar sankrat वाले दिन ही इसका उचमन या उद्यापन करते हैं। तो देखिए, संक्रांत वाले दिन से ही सूरज लोटा का नियम भी लिया जाता है। तो जैसे हम रोज़ पूजा पाठ तो करते ही हैं, सूर्य देवता को अर्घ भी देते हैं, लेकिन जब एक बार हम संक्रांति के दिन से सूरज लोटा का नियम ले लेते हैं तो हमें गिनती से 365 दिन बिना गैप किए, बिना चूके सूर्य देव को जल देना ही देना होता है और गिनकर 365 दिन का नियम जो है वो हमें निभाना होता है। अब देखिए, जैसे महिलाएं हैं तो उन्हें पीरियड्स वगैरह आ जाएं या कोई बीमार है या किसी ऐसी जगह जाना पड़ रहा है जहां आप जल नहीं दे सकते सूर्यदेव को, तो इन स्थितियों में आप गिन लें कि आपके कितने दिन छूट गए हैं। और जब आप ठीक होने के बाद या कहीं से आ जाने के बाद जल देना शुरू करेंगे तो आपको रोज़ दो दो लोटे जल करके उन छूटे हुए दिनों की भरपाई कर लेनी है। जैसे आपके 4 दिन छूट गए हैं तो आप 4 दिन बाद जब 5वें दिन से देना शुरू करेंगे सूर्यदेव को जल, तो आप 4 दिन तक दो दो लोटे जल देंगे और इस तरह से आपके जो छूटे हुए दिन हैं वो कवर हो जाएंगे। तो देखिए, makar Sankranti के दिन जब आपने एक बार संकल्प ले लिया तब आपको इसका पूरा पूरा हिसाब रखना होगा कि कितने दिन छूटे हैं, कितने दिन मैंने कवर कर लिए हैं या फिर कितने दिन मैंने जल दिया है। तो जैसा कि मैंने बताया कि अगर कोई परेशानी है, आपको जल नहीं दे पाए हैं आप, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप दो दो लोटे करके उन दिनों को, छूटे हुए दिनों को कवर कर लीजिए। तो अब देख लेते हैं इसका नियम कैसे लेंगे। तो नियम जो है उठाने का तरीका वो बहुत ही सरल है। तो चलिए अब हम जो नियम उठाने की और संकल्प लेने की विधि है उसको देख लेते हैं। तो ये विधि आपको संक्रांत वाले दिन यानी पहले दिन करनी है और फिर उसके बाद हर रोज़ नहीं करनी है। तो यहाँ पर देखिए, आपको पूजा का एक साफ बर्तन ले लेना है और यहाँ पर थाली में मैं स्वास्तिक बना रही हूँ चंदन से, क्योंकि स्वास्तिक जो होता है वो गणपति जी का प्रतीक माना जाता है। आप चाहें तो गणपति जी की मूर्ति भी रख सकते हैं यहाँ पर। और इसके बाद अब हम एक शुद्ध देसी घी का दिया रख लेंगे और उसे प्रज्वलित कर लेंगे। और ये जो संकल्प लेने की विधि है इसे आप अपने घर के मंदिर में भी कर सकते हैं। और इस तरह से हमें एक तांबे का लोटा लेना है। देखिए, बहुत से लोग स्टील के लोटे से भी जल अर्पित कर देते हैं, लेकिन तांबे के लोटे से जल अगर अर्पित करते हैं तो मनोकामनाओं की जो पूर्ति है वो शीघ्र अतिशीघ्र होती है। और यहाँ पर मैंने लाल चंदन ले लिया है, गुड़ ले लिया है, अक्षत ले लिए हैं, कलावा, जनेऊ और काले तिल ले लिए हैं पूजा के लिए। तो देखिए, इस नियम का महत्व इसलिए ज़्यादा है क्योंकि हमारे जो प्रत्यक्ष देव हैं सूर्य देव, वो सकरात वाले दिन धनु राशि से निकलकर मकर राशि में प्रवेश करते हैं। तो देखिए, इस तरह से जो विशेष पूजन है वो आपको सिर्फ और सिर्फ पहले दिन करना है ताकि आप अपने नियम का, अपने संकल्प का जो शुभ आरंभ है वो कर सकें।
और जब हम किसी चीज़ का शुभ आरंभ करते हैं तो गणपति जी का पूजन ज़रूरी होता है, तो यहाँ हम गणपति जी की सबसे पहले पूजा कर लेते हैं। उन्हें लाल चंदन, अक्षत, तिल, जनेऊ और वस्त्र रूपी कलावा अर्पित कर देंगे। और भोग में मैंने यहाँ गुड़ अर्पित किया है। आप चाहें तो बताशा, मिश्री, चीनी, कोई फल, मिठाई कुछ भी अर्पित कर सकते हैं, जो भी आपके पास उपलब्ध हो। तो इस प्रकार से देखिए गणपति जी का हमने पूजन कर लिया है। और देखिए makar Sankranti वाले दिन वैसे तो सभी लोग सूर्यदेव को जल देते ही देते हैं, लेकिन अगर आपके मन में कोई मनोकामना है उसकी पूर्ति के लिए अगर आप पूरे साल के लिए ये नियम उठा लेते हैं तो आपकी जो मनोकामना है वो एक साल के अंदर ही अंदर ज़रूर पूर्ण हो जाती है। तो देखिए कुछ लोग जो होते हैं वो सादा सिंपल पानी से ही अर्घ दे देते हैं सूर्यदेव को, लेकिन अगर कुछ वस्तुएं डालकर आप पानी में सूर्यदेव को अर्घ देते हैं रोजाना तो ये जो है वो बहुत ज़्यादा प्रभावशाली हो जाता है। जैसे आप काले तिल डाल लें उस जल में, गुड़ डाल लें, अक्षत डाल लें और लाल चंदन जो है वो सूर्यदेव को बहुत अधिक प्रिय है, तो इसका प्रयोग आप ज़रूर करें। और सबसे विशेष बात देखिए, सूर्यदेव को जब आप जल देने का नियम उठा लें तो आप स्टील के लोटे से ना दें, मार्केट से एक तांबे का लोटा लेकर आएं, उससे ही जल अर्पित करें रोजाना। और देखिए सूर्यदेव को जल देने की विधि भी मैं आपको बता देती हूँ। आपको इस तरह से पकड़ना है और अंगूठे जो हैं आपको वो हटा लेने हैं लोटे से, लोटे में टच नहीं होने चाहिए आपके अंगूठे। और इस तरह से आप कंटिन्यूअसली रोजाना नियम से बिना चूके बिना भूले सूर्यदेव को 365 दिन अर्घ दें। और फिर इस नियम का जो प्रभाव है आप अपने स्वास्थ्य पर, अपने परिवार पर ज़रूर देख पाएंगे। तो देखिए सकरात से सकरात तक 365 दिन जब आप जल दे लेते हैं, नियम पूरा कर लेते हैं, तब आपको इसका उद्यापन भी ज़रूर करना होता है। क्योंकि जब हम कोई नियम उठाते हैं या संकल्प लेते हैं तो बिना इसका उज्जमन किए या उद्यापन किए वो पूरा नहीं माना जाता। और इसका जो उद्यापन होगा वो सकरात वाले दिन ही आप सुबह सवेरे कर लें। और उद्यापन का जो सामान होगा वो आप सारा एक दिन पहले ही इकट्ठा करके रख लें, तो जिससे आपको आसानी रहे उद्यापन करने में। तो चलिए अब हम उद्यापन का सामान और विधि देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो आपको एक साड़ी लेनी है। आप अपने सामर्थ्य के हिसाब से हल्की साड़ी भी ले सकते हैं और भारी साड़ी भी। और इसके साथ ही आप चाहें तो स्वेटर रख सकते हैं। यहाँ मैंने शॉल रखी है क्योंकि मकर संक्रांति तक ठंड जो है वो काफ़ी हो जाती है, तो आप शॉल, स्वेटर, जुराबें या कैप कुछ भी ले सकते हैं ऊनी। और शॉल साड़ी के साथ मैंने जुराबें भी ले ली हैं ऊनी। और इसके साथ अब हम कुछ सुहाग की सामग्री भी ज़रूर रख लेंगे। सुहाग के सामान में आप चूड़ी, बिंदी और सिंदूर ये चीज़ें ज़रूर लें, मेहंदी लें और महावर लें। ये पांच चीज़ें आपको ज़रूर लेनी हैं। और इसके अलावा आप चाहें तो सोलह श्रृंगार की पिटारी भी बनवा सकते हैं। और इस सामान के ऊपर हम अपने यथा सामर्थ्य कुछ दक्षिणा भी रख देंगे। और इसके बाद देखिए जो उचमन है वो जोड़े से किया जाता है, तो यहाँ एक पैंट शर्ट का जोड़ा मैंने ले लिया है। और उसके बाद ऊनी शॉल, आप चाहें तो स्वेटर भी रख सकते हैं।
ऊनी जुराबे भी रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने शॉल और जुराबे ली हैं। एक जो लिफाफा है दक्षिणा का, वो इस सामान के ऊपर भी हम रख देंगे। दक्षिणा से क्या होता है, अगर हमारे सामान में कोई कमी रह गई है तो वो दक्षिणा से पूरी हो जाती है। और इसके बाद सबसे ज़रूरी चीज़, आपको एक लोटा भरकर चावल लेने हैं। और यहाँ पर मैंने स्टील का लोटा लिया है, तो हो सके तो आप तांबे का लोटा दान करें। इससे होगा क्या, तांबे का लोटा किचन में तो नहीं यूज़ होता है, पूजा पाठ में जो भी दान में लेगा वो यूज़ करेगा, तो इससे उसका थोड़ा बहुत पुण्य फल जो है वो आपको भी मिलेगा। और इसके साथ ही देखिए, संक्रांत पर तिल, गुड़, मूंगफली, इन चीज़ों के दान का विशेष महत्व होता है। तो यहाँ पर हमने मूंगफली, रेवड़ी और मूंगफली गजक ले ली है। आप चाहें तो इस सामान में बढ़ा भी सकते हैं, खाने पीने की और चीज़ें ले सकते हैं, कपड़े भी बढ़ा सकते हैं, चांदी, सोना, बर्तन जो भी आप देना चाहें, लेकिन कम से कम आपको इतना तो देना ही देना है जो मैं दिखा रही हूँ आपको। और इस सभी सामान के साथ आपको एक जटा वाला नारियल कलावे में लपेट कर उसे भी दान में ज़रूर देना है। और अगर जटा वाला नारियल ना हो तो सूखा जो आता है नारियल, उसे भी आप दान कर सकते हैं। और इस सभी सामान को आप इकट्ठा करके रख लें और अपनी साड़ी के पल्लू से, या अगर आपने चुनरी ओढ़ी है तो उसके पल्लू में थोड़ा सा पानी डालकर इसको तीन बार घुमाकर सारे सामान के चारों ओर इसको मिनस लें और इसके बाद ही दान करें इसे। और अब बात आती है कि दान हम किसे दें, तो देखिए दान आप घर में भी कर सकते हैं, अपने सास ससुर, नंद नंदोई, भांजा भांजी, जो भी आपसे रिश्ते में बड़े हों, पूजनी हो, उन्हें दे सकते हैं, या मंदिर में भी दे सकते हैं इस दान को आप, या आपके आसपास अगर कोई ब्राह्मण रहते हैं तो उन्हें भी आप ये दान दे सकते हैं।
किसी को भी ज़रूरतमंद या गरीब समझकर आपको उसे ये दान नहीं देना है। किसी ज़रूरतमंद को या गरीब को जब हम दान देते हैं तो वो एक अलग दान होता है। और इस संकल्प वाले दान को हमें सिर्फ उन्हें ही देना है जिनके पैर छूकर हम आशीर्वाद ले सकें। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो आप सभी को हेल्पफुल लगा हो। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।